ओम शंती तीस छे दो हजार बिस के आज के पाबा के महा वाक्य मीठे बच्चे तुम अभी पुझारी से पुझ्य बन रहे हो पुझ्य बाब आए है तुम्हें आप समान पुझ्य बनाने प्रश्न है बाबा ने कहा पुझ्यों के अंदर कौनसा द्रडविश्वास है उत्तर है तुम्हें द्रडविश्वास है कि तुम जीते जी बाब से पूरा वर्सा लेकर ही रहेंगे बाबा की याद में यह पुराना शरी छोड बाब के साथ जाएंगे बाबा हमें घर का सहज रास्ता बता रहे है धारणा के लिए मुख्य सार है पहला साक्षी हो अपने को देखना है कि हम कहा तक पुर्शाट करते है चलते फिरते कर्म करते कितना समय बाप की याद में रहते है दूसरा है इस शरीर से कभी भी तंग नहीं होना है इस शरीर में ही जी करके बाप से वर्शा पाना है स्वर्गवासी बनने के लिए इस लाइफ में पूरी स्टडी करनी है वर्दान है मास्टर रचैता की स्टेज द्वारा आपदाओ में भी मनोरंजन का अनुभव करने वाले संपूर्ण योगी भव भवने कहा मास्टर रचैता की स्टेज पर स्थित रहने से बड़े से बड़ी आपदा एक मनोरंजन का द्रश्य अनुभव होगी जैसे महाविनाश की आपदा को भी स्वर्ग के गेट खोलने का साधन बताते हो ऐसे किसी भी प्रकार की छोटी बड़ी समस्या वा आपदा मनोरंजन दिखाई दे हाई हाई के बजाई ओहो शब्द निकले दुख भी सुख के रूप में अनुभव हो दुख सुख की नौलेज होते हुए भी उसके प्रभाव में ना आए दुख को भी बलिहारी सुख के दिन आने की समझे तब कहेंगे समपूर्ण योगी स्लोगन है दिल तक्त को छोड साधारन संकल्प करना अर्थात धरनी में पाउं रखना ओम शांती